बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज हमारा टॉपिक है आपको मैंने आ, कल जो है कॉब डगलस प्रोडक्शन फ़ंक्शन की ऑप्टिमाइजेशन हमने की थी। ये एक तरह से आपकी रिवीजन चल रही है और ये थर्सडे तक आपकी क्लासेस हैं, उसके बाद आपकी विंटर वेकेशंस हैं। तो आपने जो है इन वेकेशंस में अच्छी तरह से ये सारा कोर्स जो है इसको रिवाइज़ करना है और अंडरस्टैंड करना है। कोई प्रॉब्लम है तो वो आप पूछ सकते हैं। तो इसमें आज जो है ये चैप्टर नंबर ट्वेल्व है मैट्रिक्स का। एक तो सॉरी ट्वेल्व है या I think eleven है, सॉरी इलेवन चैप्टर है और टेन चैप्टर में आपको पता है उसमें एडिशन मल्टीप्लिकेशन है और ये सारी चीज़ें हैं, तो वो आपने वो भी रिवाइज़ करना है। ये उसके साथ जो है ये इलेवन चैप्टर में लीनियर इनइक्वालिटीज़ को कैसे सॉल्व किया जाता है, उसमें आपने दो तरीके देखे थे, मैट्रिक्स इन्वर्जन मेथड और क्रैमर रूल, ये सब हमने किए हुए हैं। मैट्रिक्स इन्वर्जन का ही आज मैंने क्वेश्चन इसमें देखा है। तो ये आपका आज का टॉपिक है, मैट्रिक्स इन्वर्जन के थ्रू हम लीनियर इनइक्वालिटीज़ को कैसे फाइंड करते हैं, कैसे उसको सॉल्व करते हैं लीनियर इक्वेशंस को, ठीक है। तो इसमें जो है एक I S L M equation ये आपने की हुई है फर्स्ट सेमेस्टर में भी I think पढ़ा हुआ है आपने I S L M equations क्या होती हैं। तो दो इक्वेशंस हैं आपके पास, आपने इसको सॉल्व करना है। अब इसको सॉल्व करने के लिए हमने यहाँ पर जो मेथड यूज़ किया वो है मैट्रिक्स इन्वर्जन। तो इसमें जस्ट आपने दोनों इक्वेशंस को ऊपर नीचे रखा है, ठीक है। उसके बाद जो है आपने इनके कोएफिशिएंट्स को आपने अलहदा कर लिए, यानी कि जो मैंने पहले भी आपको बताया हुआ है कि जो लीनियर इक्वेशंस हैं उनके कोएफिशिएंट्स को आपने अलग कर लेना है। तो वो कोएफिशिएंट्स क्या आ गए, zero point three, zero point two five, hundred और माइनस टू हंड्रेड, ठीक है। और आपके पास जो वेरिएबल्स हैं वो क्या है, वाई और आई, ठीक है। और आपकी जो बी का कॉलम है, जो कांस्टेंट्स हैं वो क्या है, टू फिफ्टी टू और वन सेवेंटी सिक्स। और सेम उसी पैटर्न पर आपने सबसे पहले इसका क्या लेना है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए, वो क्या आया है, माइनस एटी फाइव। और उसके बाद आपने इसकी क्या बनाने थे, को फैक्टर। को फैक्टर आपको पता है फर्स्ट कॉलम और फर्स्ट रो को आपने डिलीट किया तो आपके पास क्या आ गया, माइनस टू हंड्रेड। फिर फर्स्ट कॉलम और सेकंड रो को डिलीट किया तो माइनस पॉइंट टू फाइव आ गया। फिर सेकंड कॉलम और फर्स्ट रो को किया तो इस, यानी कि इस तरह से, सॉरी फर्स्ट कॉलम और सेकंड रो को किया तो आपके पास हंड्रेड, सॉरी माइनस हंड्रेड आ गया। अब इसके साइन भी आपको मैंने अच्छी तरह से बताया हुआ है कि प्लस माइनस किस तरह से साइन आते हैं। उसके बाद आपने को फैक्टर का ट्रांसपोज ले लेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, एडजॉइंट ऑफ ए आ जाएगा। और फिर मैट्रिक्स इन्वर्जन का जो फार्मूला है, A inverse multiplied by one by adjoint of A, वो आपने इस तरह से करना है। जो भी इसका जो फार्मूला है उसके साथ ही जो है then आपने इसको मल्टीप्लाई करना है एक्स के साथ, एक्स सॉरी एक्स फाइंड करके इसको बी के साथ मल्टीप्लाई करना है। तो आपके पास क्या वैल्यूज़ आ गई हैं, एट हंड्रेड और पॉइंट वन टू। अब एट हंड्रेड क्या है वाई और पॉइंट वन टू क्या है रेट ऑफ इंटरेस्ट, वाई क्या है इनकम लेवल और इंटरेस्ट रेट क्या है ज़ीरो पॉइंट वन टू। और इसी तरह से जो है आगे थ्री इक्वेशंस थ्री वेरिएबल्स वाली लीनियर इनइक्वालिटीज़ हैं, ये भी हमने ऑलरेडी की हुई हैं। इसमें जैसे इलेवन पॉइंट थ्री सेवन है ये क्वेश्चन नंबर, इसको आपने एक तरह यानी कि ये सारे क्वेश्चन, मेरा कहने का मतलब है कि ये सारे क्वेश्चन जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ये आपको इसीलिए मैं एक दफ़ा से रिवाइज़ करा रही हूँ कि ताकि आपको कोई प्रॉब्लम है किसी बच्चे को तो वो आप डिस्कस कर लें। वैसे आपके अब वेडनेसडे और थर्सडे दो लेक्चर्स और हैं, उसके बाद जो है फिर आपने इसको घर बैठकर अच्छी तरह से जो है कंप्लीट करना है सारे टॉपिक्स को, सबको जो हमने नहीं भी रिवीजन में किए वो भी इंक्लूड है, यानी कि जो जो भी हम क्लास में भी कर चुके हैं वो सारे क्वेश्चंस आपने करने हैं। अब ये थ्री इक्वेशन वाली मैंने आपको करवाई हुई है अच्छी तरह से, टू इक्वेशन वाली नॉर्मली, लेकिन जो पेपर में आती हैं वो थ्री इक्वेशंस के साथ आती हैं, ठीक है। लेकिन मैंने सोचा कि जो टू इक्वेशंस वाली हैं उसमें आप कंफ्यूज ना हो, आप ये ना कहें कि ये कोई डिफरेंट चीज़ है, ये भी वही चीज़ है लेकिन इसमें दो वेरिएबल है। थ्री इक्वेशंस वाली में तीन वेरिएबल्स होते हैं, तो इस इस हिसाब से जो है आपने इनको प्रिपेयर करना है। और थ्री इक्वेशन में भी आपको पता है कि तीनों इक्वेशंस के आपने कोएफिशिएंट्स जो हैं वो अलग कर लेने हैं, वेरिएबल्स को उसके साथ मल्टीप्लाई कर देना है x one x two x three, और फिर उसके साथ आपने इक्वल्स टू उसको क्या कर देना कॉन्स्टेंट्स, और then आपने उसका को फैक्टर बनाना है। और वो अगेन मैं आपको बता रही हूँ कि को फैक्टर को बहुत ध्यान से आपने बनाना है, साइन की प्लस माइनस की मिस्टेक्स ना हो। और फिर उस को फैक्टर्स का आपके पास एक मैट्रिक्स आ जाएगा, उसको आपने उसका ट्रांसपोज ले लेना, ठीक है। ट्रांसपोज लेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा एडजॉइंट ऑफ ए। इसी तरह से जो है आपको डिटर्मिनेंट्स की प्रॉपर्टीज़ वो भी आपने अच्छी तरह से करनी है। ये आज का आपका होमवर्क है, आपने इस टॉपिक को लीनियर लीनियर इक्वेशंस को बायोमेट्रिक्स इन्वर्जन मेथड और डिटर्मिनेंट्स की प्रॉपर्टीज़ आपने अच्छी तरह से आज इसको प्रिपेयर करना है।